आप देख रहे हैं Unique Medicine यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Flemiclav Kid dry syrup के बारे में। दोस्तों, Flemiclav Kid dry syrup एक antibiotic medicine होती है जिसका इस्तेमाल विभिन्न प्रकार के यानी अलग अलग तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, ये मेडिसिन बच्चों के लिए इस्तेमाल कराई जाती है, यानी डॉक्टर बच्चों को प्रिस्क्राइब करते हैं, बच्चों को ये मेडिसिन दी जाती है। दोस्तों, ये मेडिसिन के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं जो बच्चों को मिल जाते हैं। तो दोस्तों, सारी जानकारी पाने के लिए वीडियो में लगातार मेरे साथ बने रहिए दोस्तों। और अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं, पहली बार आपने वीडियो देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको सभी जानकारी वाले वीडियो जो हम अपलोड करेंगे वो आपको समय समय पर मिलते रहें। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं इस Flemiclav Kid dry syrup के बारे में। दोस्तों, ये जो ड्राई सिरप है, ड्राई सिरप इसको इसलिए कहा गया है क्योंकि इसके अंदर ड्राई पाउडर की फॉर्म में मेडिसिन होती है और उसके अंदर डिस्टिल वाटर को मिलाकर यानी डिस्टिल वाटर को मिक्स करके इसके साथ में और इसको फिर सिरप की फॉर्म में यानी सस्पेंशन की फॉर्म में तैयार किया जाता है। दोस्तों, ये मेडिसिन ड्राई फॉर्म में होती है यानी सूखे पाउडर की तरह होती है। तो दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया था कि एक antibiotic medicine होती है, इसके अंदर Amoxycillin और पोटेशियम क्लैवुलेनेट होता है। इस इसमें दो अलग अलग तरह के साल्ट हैं यानी Amoxycillin और पोटेशियम क्लैवुलेनेट को मिलाकर इस ओरल सस्पेंशन को तैयार किया जाता है। दोस्तों, इसके अंदर Amoxycillin 200 mg की मात्रा में होता है जबकि पोटेशियम क्लैवुलेनेट 28.5 mg की मात्रा में होता है। तो गाइज, ये मेडिसिन का कंपोजिशन रहता है यानी दवाई के अंदर इतनी मात्रा में मेडिसिन को मिलाया जाता है। तो जान लेते हैं इसके फायदे यानी benefits. तो ये जो मेडिसिन होती है वो बच्चों के अंदर यानी बच्चों के शरीर में जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है यानी bacteria की वजह से जो इन्फेक्शन होते हैं, जैसे कि अगर हम जान लें तो बच्चों को कभी-कभी चोट लग जाती है और कभी बच्चों को कोई इंजरी हो जाती है, कोई कट या घाव लग जाता है गाइज, या बच्चे खेलते समय उनको किसी चीज़ से कट लग जाता है या घाव लग जाता है, तो इनके ट्रीटमेंट के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन होती है। दोस्तों, जब बच्चों के कट या घाव में मवाद पड़ने लगता है, पस आने लगता है और उसमें से बहुत ज़्यादा जो पस है वो निकलने लगता है, तो उस पस को सुखाने के लिए यानी पस को ख़त्म करने के लिए और साथ ही जख्म को सुखाने के लिए ये मेडिसिन यूज़ की जाती है दोस्तों। और साथ ही इसके अलावा अगर हम और बात कर लें तो इसका जो यूज़ होता है वो सॉफ्ट स्किन टिश्यू इन्फेक्शन में किया जाता है।
skin का कोई इन्फेक्शन होता है उसके लिए इसका डॉक्टर यूज़ कराते हैं। साथ ही बच्चों को किसी भी तरह का कोई कट या बाउंड का इन्फेक्शन हो जाता है वहाँ पर डॉक्टर यूज़ कराते हैं। और दोस्तों इसके साथ ही साथ इसका जो यूज़ होता है वो bacteria की वजह से होने वाले इन्फेक्शन, जैसे कि बच्चों को निमोनिया हो जाता है, lungs का इन्फेक्शन यानी फेफड़ों का इन्फेक्शन हो जाता है, आरटीआई रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाता है दोस्तों, और यूटीआई urinary tract इन्फेक्शन हो जाता है, तो डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब की जाती है। दोस्तों यूटीआई के केस में जब बच्चों को पेशाब आता है और पेशाब के साथ जलन होती है, बदबूदार पेशाब आता है, डार्क यूरिन हो जाता है बच्चों का और पेशाब में जो है पस निकलने लगता है या ब्लैडर का इन्फेक्शन हो जाता है, तो उस समय डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन बच्चों को दी जाती है। दोस्तों साथ ही जब बच्चों को कान का इन्फेक्शन हो जाता है, जिसको मिडल ईयर इन्फेक्शन कहते हैं, जिसमें बच्चों के कान से मवाद वगैरह निकलने लगता है, तो गाइज इस तरह की जो समस्या होती है इसको ठीक करने के लिए भी ये Amoxycillin और पोटेशियम क्लैवुलैनेट काफ़ी असरदार मेडिसिन होती है। दोस्तों ये अपने जेनरिक नाम से आपको मार्केट में मिल जाती है, यानी आप दवाई के मूल नाम से इसको ले सकते हैं, साथ ही इसके अलग-अलग ब्रांड नेम से भी आप इसको ले सकते हैं। तो गाइज यहाँ इसका जो नेम है वो फ्लेमिक्लेव किड है और इसके अलावा इसका जो नाम होता है वो मॉक्सीकाइंड वगैरह के नाम से भी आप ले सकते हैं। मॉक्सीकाइंड सीबी के नाम से मेडिसिन आती है, तो सेम ड्राई पाउडर की फॉर्म में होती है। दोस्तों जान लेते हैं इसकी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो सबसे पहले हम एमआरपी की बात करेंगे। गाइज इस मेडिसिन का जो एमआरपी है वो 53.77 यानी तिरपन रुपए में लगभग ये आपको मिल जाती है। आप किसी भी मेडिकल स्टोर से इसको ले सकते हैं और यहाँ इस मेडिसिन की मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट आप देख सकते हैं। तो गाइज दो दो हज़ार तेईस यानी फरवरी 2023 तक ये मेडिसिन की एक्सपायरी है, जब तक आप इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों ड्राई पाउडर को हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी आप ड्राई सिरप को डिज़ोल्व कर लेते हैं यानी स्टिल वाटर को इसके अंदर मिक्स कर लेते हैं, तो फिर आपको क्या करना है, इसको सात दिन के अंदर जो है यूज़ कर लेना है, यानी बच्चों को यूज़ करा देना है। दोस्तों सात दिन से ज़्यादा रखी हुई मेडिसिन आपको बनाने के बाद यानी तैयार करने के बाद यूज़ नहीं करनी है। इसमें क्या है कि मेडिसिन ख़राब हो जाती है और बच्चों को साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं। तो गाइज इन बातों का आपको ध्यान रखना है। यहाँ मेडिसिन का लाइसेंस नंबर हो जाता है और मेडिसिन को यूज़ करने से पहले अच्छी तरह से आपको सेक करना है, बच्चों की पहुंच से दूर रखना है मेडिसिन को, ताकि बच्चों को किसी तरह का नुकसान ना हो, वो गलती से इसको पी ना ले। दोस्तों शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन वाला ड्रग है तो कभी भी आप खुद से ना लें, हमेशा एक डॉक्टर की सलाह से लें ताकि बच्चों को इसके भरपूर फायदे मिल सकें और उनको किसी भी तरह का नुकसान ना हो। दोस्तों इस पैक के अंदर एक ड्राई सिरप का कंटेनर है यानी बाटल है और यहाँ एक स्टिल वाटर का एम्पुल है, तो इसको मिक्स करके अच्छी तरह से हिलाकर इसको तैयार किया जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ आप कंपोजिशन भी देख सकते हैं कि अगर पाँच एम एल का डोज तैयार किया जाता है तो हर एक पाँच एम एल का जो कंपोजिशन होता है उसमें two to eight point five M G की मात्रा में मेडिसिन होती है। बच्चों के यूज़ के लिए है, पीडियाट्रिक यूज़ ओनली है, तो इन सभी बातों का गाइज आपको ध्यान रखना है। दोस्तों बनाने का तरीका ये है कि पहले पाउडर को ढीला करने के लिए बॉटल को अच्छी तरह से हिलाना है आपको, फिर बॉटल का जो कैप है उसको हटाकर इसके अंदर वाटर का जो एम्पुल होता है उसको डाल देना है और डालने के बाद अच्छी तरह से हिलाकर जो डॉक्टर जितनी मात्रा में दवाई बताते हैं उतनी मेडिसिन बच्चों को देनी होती है। तो गाइज ये सारी जानकारी हो जाती है इस Flemiclav Kid dry syrup के बारे में। मैं आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा, कुछ आपने नया सीखा होगा। गाइज वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर कर दें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि आपको ऐसे ही कंप्लीट जानकारी वाले वीडियो समय समय पर मिलते रहें। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक सेफ रहिए, अपना ख्याल रखिए।